सबसे पहले हाथ में जो है ये तर्जनी उंगली जो होती है, तर्जनी उंगली को कहा जाता है बृहस्पति की उंगली, और उसके नीचे ठीक जो जगह होती है इसको कहा जाता है बृहस्पति का पर्वत, ठीक है। उसके ठीक बगल में शनि की उंगली और शनि का पर्वत, ठीक है। उसके बाद सूर्य की उंगली, सूर्य का पर्वत। ये जो मैं स्क्वायर बना रहा हूं एग्जैक्टली ऐसा इसी इतना ही एरिया ये लेता है, ठीक है। इस तरह से डिवाइड किया जाता है। उसके बाद बाकी का हिस्सा जो बचा ये है बुध का पर्वत। इसके बाद आते हैं मंगल। मंगल एकमात्र ऐसा है जिसको तीन भागों में बांटा गया है। पहला मंगल ये, दूसरा मंगल ये, ये होता है रक्षात्मक आक्रामक मंगल, ये है रक्षात्मक मंगल। या इसको इंटरनल मार्स भी कहते हैं और इसको एक्सटर्नल मार्स। इंटरनल मार्स का काम होता है इम्यून सिस्टम को देखना, आपके अंदर प्रतिरोधक क्षमता कितनी अच्छी है, यानी रोगों से लड़ने की क्षमता कितनी अच्छी है, ठीक है। <clears throat> एक्सटर्नल मंगल, इंटरनल मंगल का काम जो होता है अंदर वाला, ये आपके इम्यून सिस्टम, आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता को दिखाता है, ठीक है। और एक्सटर्नल मंगल जो होता है ये आपकी पर्सनैलिटी के आउटलुक को दिखाता है, मतलब आप दिखने में आपका अपीयरेंस कैसा है वो यहां से पता चलता है। और बीच का जो मंगल होता है इसको कहा जाता है मंगल का मैदान, ठीक है। इसको कहा जाता है मंगल का मैदान। मंगल के मैदान से हम चेक करते हैं व्यक्ति के अंदर कितना साहस है, कितना धीरज है और कितना इम्पल्सिवनेस है, मतलब कि शॉर्ट टेम्पर्ड है। ये बीच वाला हिस्सा बता देता है। अब इसके बाद आता है चंद्र पर्वत, यहां से यहां तक। चंद्र पर्वत में भी तीन पार्ट होता है, बट इसको हम बाद में जब चंद्र पर्वत को अकेले मतलब इंडिविजुअली उसको समझाऊंगा तो उसमें ये तीन पार्ट बताया जाएगा। और उसके बाद आता है शुक्र का पर्वत, ये वाला हिस्सा। बाकी रह जाता है राहु और केतु, तो ये वाला जो हिस्सा होता है राहु का होता है, और नीचे इसके ठीक नीचे ये वाला जो हिस्सा होता है, एक मिनट, ये वाला जो हिस्सा होता है ये केतु का होता है, ठीक है। ये क्लियर है। अब इन्हीं मतलब इन्हीं ग्रहों के कॉम्बिनेशन को ही हमें समझना है पूरे palmistry में। और palmistry को देखो जैसे ना कि अगर आप लोग यहाँ पर कई लोग ऐसे भी होंगे जो एस्ट्रोलॉजी जानते होंगे और palmistry भी कुछ कुछ जानते होंगे, जैसे हमारे गुप्ता जी हैं <laughs> बहुत अच्छा जानते हैं वो, ठीक है। और जो लोग न्यू नए लोग हैं वो लोग कुंडली भी जानते होंगे कई लोग, उसके बाद आप लोग palmistry को सीखना चाहते हैं। तो देखिए palmistry को समझना थोड़ा टफ है, टाइम लगता है इसमें।
जितना आसानी से हम कुंडली, ग्रह, नक्षत्र और बाकी कॉम्बिनेशन समझते हैं, युतियों को समझते हैं, योगों को समझते हैं, उतनी जल्दी हम इसको नहीं समझ पाते। इसमें थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन जब इसमें आपको बातें धीरे धीरे पता चलती है ना, तो इसमें भी प्रेडिक्शन बहुत परफेक्ट आता है। जिनके पास डेट टाइम सही नहीं रहता है उनके लिए हाथ ही बचता है, और हाथ बहुत हद तक चीजें में चीजों को क्लियर करती है। अब जैसे कई बार आपको कुंडली में दिखता है, दिखेगा कि व्यक्ति का ना वो है, क्या कहते हैं उसको, लाइफ लाइन ना, लाइफ बहुत अच्छी है, लाइफ लाइन नहीं, लाइफ बहुत अच्छी है और लंबा जिएगा, लेकिन हाथ में आपको दिख रहा है कि लाइफ लाइन ही छोटी है, लाइफ लाइन यहीं पर आके चालीस पैंतालीस में आके यहाँ पे आके रुक गई है, खत्म, हाथ में इस जगह पे। अब और आगे जाने का कोई जगह बचा ही नहीं, दोनों हाथों में सेम है, लेकिन कुंडली दिखा रहा है कि वहां पर जो है एक्चुअली कुंडली को अगर हम बहुत डिविजनली तोड़ें या नक्षत्रों के रूप में देखें तब जाके वो चीज दिखेंगी, नहीं तो अगर नॉर्मली कुंडली में ना ऊपर ऊपर से अगर देखें कि मेन कुंडली और नवांश कुंडली देख रहे हैं तो उसमें दिख रहा है कि इसका आयु ठीक ठाक है, ये निपटा लेगा, साठ साल पहुंच जाएगा, लेकिन इसके जो हस्त रेखा है उसका सिर्फ और सिर्फ आयु जो है फोर्टी फाइव फिफ्टी के आसपास ही खत्म हो जा रहा है। इसीलिए दोनों की जानकारी होना बहुत बहुत जरूरी है। कुंडली तो परफेक्ट होता ही है, कई बार हाथ से भी सहयोग मिल जाता है, बहुत सारे साइन ऐसे होते हैं जो हाथ से देख के ही पता चल जाते हैं। <coughs> ठीक है।